ओम साई राम, जय साई राम। साईं भक्तों, आज मैं आपको बाबा की ऊदी के चमत्कार और उसका महत्व के बारे में बताने जा रही हूँ कि ऊदी से कितने चमत्कार होते हैं और हमारे जीवन में इसका क्या महत्व है। साईं भक्तों, ऊदी हमारे लिए एक अमृत है, एक ऐसी संजीवनी है जिससे हर बीमारी का तोड़ है। आपको कोई भी बीमारी है, कोई भी प्रॉब्लम्स है, ऊदी आप लगाएँ। अगर आप कहीं सफ़र में जा रहे हैं या किसी काम पर जा रहे हैं साईं भक्तों, तो ऊदी लगा कर ही जाएँ, क्योंकि रास्ते में पता नहीं क्या नेगेटिव चीज़ें होती हैं, कहाँ जाते हैं, क्या करते हैं, कुछ पता नहीं होता साईं भक्तों। इसलिए आप अगर कहीं जा रहे हैं तो आप उस ऊदी को लगा कर जाएं। किसी जॉब के लिए जा रहे हैं तो ऊदी लगा के जाएं। साईं भक्तों, किसी के स्टोन है, पथरी है, आप ग्यारह दिन ऊदी लें। एक बोतल में रोज़ आधा चम्मच ऊदी आप डालें और उसको डेली पिएं। आपने ऐसे लगातार ग्यारह दिन तक करना है। साईं भक्तों, आपको पता ही नहीं लगेगा कि आपकी पथरी कहाँ चली गई, क्योंकि साईं जी इतने चमत्कार करते हैं, इतने चमत्कार करते हैं कि मेरी बेटी के भी पेट में पथरी थी, डॉक्टरों ने ऑपरेशन के लिए बोल दिया था। मैं टेंशन में हो गई थी, लेकिन मुझे पता था कि मेरे बाबा की ऊदी है मेरे पास, मुझे डॉक्टर की ज़रूरत नहीं है, मुझे अपने बाबा की ज़रूरत है। तो साईं भक्तों, मैंने उसको ग्यारह दिन ऊदी दी और ऊदी खाते ही उसके पंद्रह दिन के अंदर उसके पेट से पथरी कहाँ गायब हो गई पता ही नहीं चला। साईं भक्तों, कोई सी भी बीमारी हो, आपने डेली ऊदी लेनी है। बीमारी हो या ना हो, आप ऊदी डेली सोने से पहले माथे पे लगाएं और जल में मिलाकर पिएं, क्योंकि जिससे साईं की कृपा आप पर बरसती रहे, साईं का प्यार आपके ऊपर रहे, आपकी कृपा बनी रहे आपके ऊपर। क्योंकि ऊदी का महत्व हमारे जीवन में बहुत है।
ऊदी के बिना हम जी नहीं सकते। साईं भक्तों, मैं हमेशा अपने पास बहुत सारी ऊदी रखती हूँ। ये देखिए, मैंने इसमें ऊदी बाबा की डाल रखी है। हमेशा मैं अपने पास रखती हूँ ऊदी। क्यों? क्योंकि मैं डेली बाबा की ऊदी लेती हूँ और अपने बच्चों को भी देती हूँ। तो साईं भक्तों, कभी कोई बीमारी, कोई हारी या कभी कहीं जाना हो, आप ऊदी लगा के जाएं। तो साईं भक्तों, ऊदी का महत्व हमारे जीवन में बहुत है और हर तरह के चमत्कार करते हैं। अभी कुछ दिन पहले की बात है कि मेरे हाथों में दर्द हो रहा था और मैं बाबा से यही बोल रही थी कि बाबा मैं क्या करूं। बस मेरे पास बाबा की संजीवनी बूटी, बाबा की ऊदी, मैंने उसको जल में मिलाया, थोड़ा सा अपने हाथों पे लगाया और मैंने जल पिया। ये बाबा ही साक्षी हैं, बाबा ही जानते हैं। दस मिनट के अंदर मेरा दर्द कहाँ गायब हो गया मुझे पता ही नहीं चला साईं भक्तों। तो ऊदी में इतने चमत्कार, इतने गुण इतने हैं कि sai baba की, sai baba ने इस पर विशेष कृपा है। ऊदी बाबा के टाइम से आज तक धूनी शिरडी में प्रचलित है और वही ऊदी बाबा के टाइम से आज तक चल रही है और वही ऊदी हम लगाते हैं। जब शिरडी से जाते हैं तो हम ऊदी लेके आते हैं बाबा की कि बाबा कहीं कोई भी प्रॉब्लम हो या कहीं भी हमें दर्द हो तो ये आपकी ऊदी हमारा प्रसाद रूप है और हमारी ये मेडिसन है। तो साईं भक्तों, अगर आप किसी भी मंदिर में जाते हैं, शिरडी से तो मिलती मिलती है, लेकिन आप जिस भी मंदिर में जाते हैं, साईं मंदिर में जाते हैं, आप अपने घर में दो तीन पैकेट लाके ऊदी के रखें हमेशा के लिए। क्यों? क्योंकि जब भी ऊदी आपके पास होगी, आपको कोई प्रॉब्लम होगी या आपकी तबीयत ख़राब हो रही है या फिर आपकी तबीयत ख़राब भी नहीं है, आप बहुत अच्छे हैं, तो आप माथे पर सोने से पहले माथे पर लगाएं और जल पी के सोएं। आप कुछ ही दिनों में देखोगे कि आपके जीवन में कितना बदलाव आ गया है। तो साईं भक्तों, ओम साई राम, जय साई राम।